हलो फ्रेंड्स, वेलकम टो फूट फेस्ट विद फेमिली एंड फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे लोकी की के, वो भी बिल्कुल सिंपिल तरीके से वैसे तो इसे कभी भी बना कर खा सकते हैं, पर ये बरत में बना कर ज्यादा तर खाई जाती है क्योंकि इसे बनाने में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता और ताजा ताजा लोकी हमारी सहत के लिए भी अच्छी रहती है और ये रेसिपी बच्चे हो या बुड़े सभी को बहुत पसंद आती है तो चलिए बनाते हैं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजे जिससे कि आप मेरी आने वाली नहीं रेसिपीस को भी देख सके इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक ताजा लोकी ये मीडियम साइज का है और बिल्गुल ताजा है फिर मैंने एक कड़ाई में एक लीटर दूद करम करने गैस पर रख दिया है जैसे ही इसमें उबाल आ जाए इसे लोटू मीडियम फ्लेम पर करके गाड़ा होने के लिए छोड़ देंगे और इसमें एक कल्चुल डालने से दूद जल्दी उबल कर बाहर नहीं फैलेगा और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे अब इसी बीच में हम बाकी की सभी तेगारिया कर लेते हैं यहाँ पर मैंने कुछ ड्राइफूर्स निकाल लिए हैं मैंने कुछ काजू, बादाम, किस्मिस और पिस्ता और चिरोंजी निकाले हैं आप अपनी पसंद के ड्राइफूर्स निकाल ले और बीच बीच में हमें दूद भी चेक करते रहना है यह देखिए दूद भी दिरे-दिरे काड़ा हो रहा है फिर मैंने यहाँ पर ड्राइफूर्स भी कट कर लिया है और अब आ रही है लॉकी की लॉकी को कड़ाही में डाले से जस्ट पहले ही चिल कर कद्दूकस करेंगे क्योंकि यह फिर काली पढ़ने लगती है लिखने में भी अच्छे नहीं लगते और अब एक कड़ाही में एक चमच घी डालकरे से गर्म कर लेंगे और इसमें कटे हुए ड्राइफूर्स भून लेंगे भूनते टाइम किसमें सबसे लास्ट में डाली है क्योंकि यह बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है और यह देखिए ट्राइफूर्स अच्छे से भून गए हैं और अब इन्हें अलग प्लेट में निकाल लेंगे और अब इसमें डाल देंगे लॉकी लॉकी को चड़ाते हुए अच्छे से लो टू मीडियम आज पर भून लेंगे यह देखिए इसका एक्षा पानी भी सूप गया है और यह गल भी गई है और अब इसमें डाला जाएगा दूद जो कि काफी टाइम से पक रहा है और अब तक काफी गड़ा हो चुका है इससे हमारा टाइम भी काफी बच गया है और लॉकी की खीर भी बहुत टेस्टी बनेगी और अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे जितनी गड़ी खीर हमें चाहिए उतनी गड़ी होने देंगे और बीच विच में चलाते रहना है जिससे के तले पर लगना चाहे और इसी विच में एक चम्मत चीनी के साथ कुछ इलाची दाने भी पहने पीस लिए हैं और ये देखिए जितनी ठिकने समय खीर में चाहिए उतनी आ गई है दूद और लॉकिया पसमें अच्छे से मिल गए है अब इसमें एड़ करेंगे चीनी मैंने इसमें एड़ किया हाफ कब से थोड़ा कम चीनी आप अपनी टेस्ट के साथ से कम ज्यादा कर सकते हैं बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो इलाची पीस का रखी थी वो भी मैंने एड़ कर दी है और इलाची तुरण पीस का डालें तो उसकी खुश्वू ही अलग होती है जरास ही लाची से ही बहुत खुश्वू फैल जाती है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ देर तक इसे पकाएंगे चीनी डालने के बाद ये थोड़ी पतली हो जाएगी तो जितनी गाड़ी खीर हमें चाहिए उतना पानी सुखा लेना है और अब इसमें एड़ करेंगे ड्राइ फूर्स और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए हमारी खीर बनकर तैयार है आप भी इस तरीके से खीर बनाकर खाएं और मुझे कमेट करके जरूर बताइए कि आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग